नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और Chart Master में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज मैं जो इंडिकेटर लेकर आया हूं वो इंडिकेटर आप लोग बैंक निफ्टी या निफ्टी फिफ्टी में बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं, यानी कि इंडियन स्टॉक मार्केट में आप इसको बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप option trading कर रहे हैं या फिर आप फ्यूचर्स कर रहे हैं। तो इंडिकेटर के बारे में बताने से पहले सबसे पहले मैं इसके थोड़े से फीचर्स बता देता हूँ। तो यहाँ पर ये रेड कलर का रिबन है। रेड कलर के रिबन में जब भी ये इंडिकेटर कन्वर्ट होता है तो आपको शॉर्ट कॉल लेनी है या आपको पुट ट्रेड लेना है। जैसे ही कलर स्काई कलर में कन्वर्ट होता है तो आपको लॉन्ग ट्रेड लेना है या आपको कॉल ऑप्शन को बाय करना है। ठीक है, तो ये आपको सिंपल सा समझ में आ गया कि कहाँ पे हमें शॉर्ट लेना है, कहाँ पे लॉन्ग लेना है। अभी हम चल लेते हैं TradingView के इंडिकेटर सेक्शन में, जहाँ पर हम देखेंगे कौन सा इंडिकेटर है और क्या-क्या इसकी सेटिंग्स है। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही कहूँगा कि अगर आपको इस तरह के बहुत सारे इंडिकेटर्स चाहिए जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हो और बहुत अच्छे तरीके से आपको ट्रेड दें या ट्रेडिंग के बारे में आपको बहुत कुछ सीखना है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को पहले से ही लाइक कर दें, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ज़्यादा कमाल की होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा ये वीडियो फ़ायदेमंद होने वाली है आप लोगों के लिए। तो मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर से कर दें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं इस इंडिकेटर को रिमूव कर देता हूं और चलते हैं इंडिकेटर सेक्शन में। यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स में लिखना है T K P and T three. T K P T three आप जैसे ही लिखेंगे तो आपके सामने केवल एक इंडिकेटर आएगा जो कि बीज और गम ने बनाया है। इनका नाम बीज और गम है जिन्होंने इंडिकेटर बनाया है। 3789 इसके यूज़र्स हैं। इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंडिकेटर आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर इसकी सेटिंग सेक्शन में जाना है और इनपुट्स में चलना है। तो सबसे पहले मैं आपको चीज़ें समझा दूँ कि क्या-क्या यहाँ पे चीज़ें हैं जो हमें समझनी है। तो बुल ट्रेंड कलर, यानी कि जब बुल ट्रेंड चलेगा तो ये कलर है, आप देख सकते हैं हल्का नीला कलर है, आसमानी कलर है, तो ये बुल ट्रेंड का कलर है। आप चाहे तो इसको ग्रीन भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। ये बेयर ट्रेंड का कलर है रेड, जब मार्केट बेयरिश होगी तो कैंडल्स का कलर रेड हो जाएगा। बुलिश रिवर्सल कलर, जब रिवर्सल आएगा मार्केट में तो कैंडल का कलर जो है वो येलो कलर से हो जाएगा। जब ऊपर से प्राइस नीचे की तरफ फॉल होना स्टार्ट होगा तो भी कैंडल का कलर येलो हो जाएगा। ठीक है, यानी कि जो रिवर्सल कैंडल है वो येलो कलर की होगी, चाहे वो बेयरिश है चाहे वो बुलिश है। और जो बेयर ट्रेंड है वो रेड कलर का होगा, बुल ट्रेंड होगा स्काई कलर का। ठीक है, अब आपको चलना है इसके स्टाइल सेक्शन में, और स्टाइल सेक्शन में कर्ल अप को आपको हटा देना है, कर्ल डाउन को हटा देना है, अप ट्रेंडिंग सार को हटा देना है, डाउन ट्रेंडिंग सार को आपको हटा देना है। बाकी इसमें आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। ओके पे आपको क्लिक करके बाहर आ जाना है। अब देखिए ट्रेड किस तरह से लेना है। तो जब प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ फॉल हो रहा है और एक बुलिश कैंडल बने, यानी कि एक रिवर्सल कैंडल बने, जिसका कलर हमने अभी देखा येलो कलर है। येलो कलर की कैंडल हमेशा हमें बताएगी कि यहाँ से प्राइस रिवर्स होने वाला है। ठीक है, रिवर्स होने वाला है लेकिन हुआ नहीं है। तो हमें कैंडल के बाद हमें वेट करना है, ये जो रिबन है रेड से स्काई कलर में कन्वर्ट होना चाहिए, रेड से स्काई कलर में कन्वर्ट होना चाहिए, प्लस एक बुलिश कैंडल भी हमारे पास होनी चाहिए जिसका कलर है स्काई। तो ये तीनों चीज़ें यहाँ पे कंफर्म होनी चाहिए, तभी हमें यहाँ पे अपना ट्रेड लेना है। तो जैसे ही हम यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड लेंगे इस कैंडल से, यहाँ पर एसएल होगा हमारा यहाँ पर जो रिसेंट स्विंग लो है, और हमारा जो प्रॉफिट एंड लॉस का रेशियो होगा वो होगा one is to two. One is to two का हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का रेशियो होगा। और आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से ये ट्रेड चला। या इसके अलावा अगर आपको एग्जिट लेना है तो यहाँ पर आप नेक्स्ट येलो कलर की कैंडल का वेट भी कर सकते हैं। जब तक नेक्स्ट कोई येलो कलर की कैंडल ना बने तब तक आप इस ट्रेड को चलने भी दे सकते हैं। येलो कलर की कैंडल जैसे ही बने तो यहाँ पर ये जो रिबन है ये रिवर्स हो जाएगा, रेड कलर का हो जाएगा, तो आपको यहाँ पे सिग्नल मिल जाएगा कि अभी यहाँ पे मार्केट नीचे की तरफ जाने वाली है। ठीक है, वहीं जैसे ही यहाँ पे आप एग्जिट लेंगे वहीं आपके लिए शॉर्ट ट्रेड भी तैयार है। जैसे ही रिबन का कलर रेड हो, कोई रेड कैंडल बने, तो आपको वहीं पे शॉर्ट ट्रेड भी अपना ओपन कर देना है। और शॉर्ट ट्रेड को आपको कब तक चलाना है, जब तक कोई नेक्स्ट येलो कलर की कैंडल प्लस रिबन का कलर स्काई और प्लस कोई बुलिश कैंडल ना बने। ठीक है, ये जो येलो कलर की कैंडल है मैंने आपको बताया ये रिवर्सल कैंडल है, चाहे ये ऊपर है चाहे ये नीचे है। नीचे है तो ये हमें बताएगी कि यहाँ से रिवर्स होकर प्राइस ऊपर जा सकता है, और अगर ये ऊपर बन रही है तो ये हमें यहाँ पर बताएगी कि प्राइस यहाँ से नीचे जा सकता है। तो इस तरीके से आप लोग लॉन्ग एंड शॉर्ट ट्रेड ले सकते हैं, चाहे आप क्रिप्टो में हैं या स्टॉक मार्केट में हैं या ऑप्शन बाइंग कर रहे हैं या आप फॉरेक्स ट्रेडिंग कर रहे हैं, किसी भी तरह का आप ट्रेड कर रहे हैं, ये इंडिकेटर आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त साबित होने वाला है। तो मेक श्योर कि इंडिकेटर को यूज़ करने से पहले थोड़ा सा पेपर ट्रेडिंग करें या डेमो ट्रेडिंग करें, एकदम से रियल ट्रेड ना लें। जब आपको लगे इंडिकेटर बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है, आपकी समझ में आने लगा है, उसी के बाद आप लोग रियल ट्रेड लें। ये मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, क्योंकि ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा रिस्की होती है और मैं नहीं चाहता कि आपका किसी भी तरह से कोई लॉस हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने भी ट्रेड इस इंडिकेटर के थ्रू हमें मिले हैं, बहुत ही सक्सेसफुल और बहुत ही बड़े-बड़े ट्रेड ये इंडिकेटर हम लोगों को दे रहा है। तो उम्मीद है कि वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, काफ़ी अच्छी लगी होगी आज की वीडियो। वीडियो को लाइक किए बगैर आपको नहीं जाना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लेना है। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।